Hello everyone, so welcome to logic pathshala. So देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वीडियो का वो होगा हिमालयास। हिमालयास के बारे में हम कर रहे थे, उसका हम डिवीज़न कर रहे थे, तो आज हम लोग करेंगे इसका लॉन्गिट्यूड डिवीज़न। ठीक है, इससे पहले हमने देखो लैटिट्यूड डिवीज़न कर लिया था। लॉन्गिट्यूड डिवीज़न क्या होता है, इस तरीके से हम हिमालय को किस तरीके से डिवाइड करते हैं, ठीक है, कि ये कौन सा रीजन है इसके बारे में बात करेंगे, फिर इस रीजन के बारे में, इस तरीके से हम लोग इसका लॉन्गिट्यूड डिवीज़न करेंगे क्योंकि यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। इसके बाद हिमालय कंप्लीट हो जाएगा तो उस पर मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन वीडियो लेके आऊँगी ताकि आप लोगों को ये भी पता चल सके कि एग्ज़ाम में किस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। तो चलिए फिर आज की इस इम्पॉर्टेंट क्लास को शुरू करते हैं। और अगर आपने इससे पहले ये वीडियो नहीं देखी हो हिमालय माउंटेन रेंजेस की, तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो आप लोग इसको ज़रूर देखें। जब तक आप ये दोनों वीडियोस नहीं देखेंगे आपका जो हिमालय रेंजेस है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा। और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अदर माउंटेन्स के बारे में भी हम लोग कवर अप करेंगे ताकि आपका जो mountains of India है वो जो टॉपिक है कंप्लीट हो पाए। सो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो देखिए, इस तरीके से हम लोग हिमालय को चार पार्ट में डिवाइड करेंगे। इधर आपको कश्मीर हिमालयाज मिल जाएगा जिसको पंजाब हिमालय भी बोलते हैं। The second one is Kumaon Himalaya. उसके बाद आप लोगों का ये वाला पार्ट आ जाएगा जिसको नेपाल हिमालय बोलते हैं, और लास्ट में इधर वाला हिमालय आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से चार पार्ट में ये डिवाइड होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके डिवीज़न को अगर हम लॉन्गिट्यूडनली बात करें वेस्ट टू ईस्ट, तो सबसे पहले कश्मीर, पंजाब या फिर हिमाचल हिमालय, तीनों ही इसके नेम है। Second is Kumaon Himalaya, third is central या फिर नेपाल हिमालय, और लास्ट आ जाएगा सबसे ईस्ट वाला, तो उसे आप असम हिमालय या फिर ईस्ट हिमालय इनके नाम से जानते हैं। हिंदी में भी आप लोग इनके नेम देख सकते हैं, सेम यही है। देखिए, कश्मीर, कुमाऊं, मध्य नेपाल हिमालय या फिर असम पूर्वी हिमालय। तो साथ साथ में मैं हिंदी में भी बताती चलूँगी ताकि आप लोगों को, चाहे आप इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट हो, हिंदी मीडियम वाले हो, तो आप लोगों को किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो चलिए फिर एक एक करके इसका डिवीज़न देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम कश्मीर और पंजाब हिमालय की बात करते हैं तो इसकी लोकेशन कहाँ पे मिलेगी, तो पंजाब हिमालय जो है इनकी लोकेशन आपको मिलेगी बिटवीन द इंडस गोर्ज, यानी जो सिंधु घाटी है और जो सतलज घाटी है उसके बीच में। सबके मैप भी आपको मिलेंगे ताकि हम मैप पे बिल्कुल फोकस कर सकें। ठीक है, तो लोकेशन कहाँ पे हो गई पंजाब हिमालय की, सिंधु और सतलज। सिंधु सतलज आपने देखा होगा जो जम्मू कश्मीर वाला पूरा रीजन है पंजाब, वहाँ पे आपको ये मिलेंगी नदियाँ, तो उससे आप लोग ये हिंट लगा सकते हो कि हम कश्मीर या पंजाब हिमालय की बात कर रहे हैं। ये 560 किलोमीटर लंबाई में फैले हैं और विड्थ की बात करें तो 340 किलोमीटर तक फैले हैं। और यहाँ पे आपको देखो इसकी जो नॉर्थन बाउंड्री, क्योंकि देखिए जो जास्कर रेंज है, मान लीजिए जास्कर रेंज है, तो इसकी जो नॉर्थन बाउंड्री है वो बनती है जास्कर रेंज से। और इधर नीचे आपको सबसे नीचे देखा ना शिवालिक हिमालय मिलता था जब मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, तो इसकी जो साउथ वाली बाउंड्री है वो किससे बनती है, शिवालिक हिमालय से बनती है। तो एक बार इसके लोकेशन देख लेते हैं। देखिए ये आ रही है आपकी इंडस रिवर और ये आ रही है आपकी सतलज रिवर। तो इसी के बीच में आपका जो हिमालय पड़ता है उसे हम पंजाब या फिर आप इसको बोल सकते हैं कश्मीर हिमालय बोल देंगे। ओके, और अगर हम माउंटेन्स वाली रेंज की बात करें तो देखिए यहाँ पर हमारे पास है जास्कर रेंज जो कि इसकी बनाती है नॉर्थ बाउंड्री, और ये है इसकी शिवालिक रेंज। आगे तक नहीं जाना है, सिर्फ हमें इतने ही रीजन पे जाना है, ठीक है। उत्तराखंड से पहले पहले वाला जो रीजन है वो है, क्योंकि उत्तराखंड वाला जो रीजन आ जाएगा ये कुमाऊं हिमालय में आएगा। और ये जो रेंज हो गई ये हो गई शिवालिक जो इसकी बनाती है साउथ रेंज। इसी के बीच में यहाँ पर ये सारे की सारी जो है वो लोकेशन किसकी है, आपकी पंजाब हिमालय की है। तो अब अगर पूछ लिया कि इसकी लोकेशन बिटवीन किस किस के बीच में, तो आप अगर माउंटेन रेंज में पूछेंगे तो जास्कर और शिवालिक लगाएंगे, और अगर हमसे रिवर की बोलेंगे तो इंडस और सतलज, ठीक है। तो ये आप लोग इसको आ, करते चलेंगे। अब यहाँ पे देखो कुछ लेक्स वगैरह भी मिल देंगे, जैसे वुलर लेक आपको मिलेगी, यहाँ पे डल लेक। देखिए हम लोग इजीली रिलेट कर सकते हैं क्योंकि ये कश्मीर लोकेशन पर है और इधर की ही लोकेशन पर अपना कश्मीर हिमालय पड़ता है, तो हमें इसको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे देखिए हंड्रेड सेंटीमीटर रेनफॉल यहाँ पे होती है और विंटर्स में यहाँ पे स्नो बहुत होती है। भाई कश्मीर है, ठंडा देश है, स्नो तो होगी ही। इसके अलावा देखो it is surrounded by the slopy mountain. ये वही हमने पढ़ा कि जास्कर हो गया, पीर पंजाल रेंज हो गया, यहाँ पे बुग्याल्स मिलेंगे आपको, मर्ग मिलेंगे लाइक जैसे सोनमर्ग, गुलमर्ग हो गया, और इसे हेवन ऑफ द अर्थ कहते हैं। हेवन ऑफ द अर्थ इसलिए बोलते हैं भाई देखिए कश्मीर तो बहुत सुंदर है, अब जो कश्मीर वाला रीजन है उसको हेवन ऑफ द अर्थ तो बोला ही जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अब यहाँ से एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आप कह लो, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ पे करेवा फॉर्मेशन है। ये करेवा क्या होता है, देखिए करेवा फॉर्मेशन ये कश्मीर हिमालय का बहुत ही फेमस फेमस आपके लिए वहाँ पे है। इसमें खेती की जाती है ज़ेफ्रॉन की, मतलब जो आ, वहाँ के लोकल वैरायटी होती है सेफ्रॉन यानी केसर की। तो केसर की लोकल वैरायटी जिसका वहाँ पे ज़ेफ्रॉन बोला जाता है। आप देख सकते हैं इस तरीके के फूल होते हैं जिनकी पंखुड़ी में एक दो रेशे ही निकलते हैं केसर के, इसलिए केसर बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है और यहाँ के केसर को तो जीआई टैग भी मिला हुआ है कश्मीर के केसर को। ओके, इस तरीके के ये करिवाज होते हैं, थोड़ा सा मैदान से उथला पार्ट होता है जहाँ पर इनकी खेती की जाती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं कहाँ पर, कश्मीर हिमालयाज़ में। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कश्मीर हिमालय से वैसे आपको केसर याद आ जाएगा कश्मीर से, क्योंकि केसर को जीआई टैग मिला हुआ है, और जैसे ही हमें केसर याद आएगा तो करेवा फॉर्मेशन भी याद आ जाएगा, ठीक है। तो लिंक करते चलोगे तो आप लोगों को याद करने में आसानी होगी, इसलिए कहते हैं कि लिंक करो, रटो मत, ठीक है। रटोगे तो फिर दो दिन बाद आप भूल ही जाओगे। चलो सेकंड आता है आपका कुमाऊं हिमालय। कुमाऊं हिमालय देखो उत्तराखंड में कुमाऊं रीजन पड़ता है, तो रटना मत, जो उत्तराखंड वाला इलाका है वही आपका कुमाऊं हिमालय जो है वो है। इसकी लोकेशन आपको सतलज और जो काली गॉर्ज है, मतलब जो काली घाटी है, सतलज घाटी है, वहाँ पे इसकी लोकेशन मिलेगी। और ये एक्सटेंड होता है 320 किलोमीटर तक इसकी एक्सटेंड, मतलब इसका जो फैलाव है। इसमें आपको काफ़ी ग्लेशियर्स मिलेंगे, लाइक जैसे यमुनोत्री रिवर्स भी मिलेंगी, यमुनोत्री, गंगोत्री, पिंडारी, ये सब तो लोकेशन आप लोग उत्तराखंड से बहुत ईजिली रिलेट कर पाओगे। चलिए एक बार लोकेशन देखते हैं। देखिए ये थी सतलज रिवर, इधर आपकी इंडस्ट्री पड़ती, तो ये वाला जो रीज़न था वो आपका हो गया कश्मीर माउंटेन वाला, ठीक है। उसके बाद सतलज रिवर और काली रिवर, क्योंकि काली रिवर की लोकेशन यहीं से होती है और वो ऐसे जाती है, ठीक है। तो ये वाला जो रीज़न हो गया, आप देख सकते हो यहाँ पे उत्तराखंड है, ठीक है। ये वाला रीज़न आपका कौन सा रीज़न हो गया, कुमाऊं माउंटेन वाला रीज़न हो गया। उसके बाद देखो ये काली से तीस्ता तक आ जाएगा आपका नेपाल माउंटेन वाला रीज़न, बहुत इजी है। और फिर तीस्ता से ब्रह्मपुत्र वाला जो रीज़न है वो आपका कौन सा हो जाएगा, आप इसे असम माउंटेन कह लो या फिर सबसे ईस्टर्न माउंटेन। तो आप देख सकते हो कि बहुत ही ईजिली डिवीज़न किया हुआ है, बिल्कुल टफ नहीं है, ठीक है। और सतलज और काली के बीच में कौन सा हो जाएगा आपका, कुमाऊं रीजन हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको मेजर माउंटेन्स मिलेंगे, कौन कौन से, नागटीबा मिल जाएगा माउंटेन रेंजेस में, धौलाधार, मसूरी यहाँ पे मिलेगा आपको। ऑल्सो देखिए उत्तराखंड में तो नंदा देवी है, कामेत है, तो भाई ये पीक तो यहाँ पे ज़रूर मिलेंगी। बद्रीनाथ और केदारनाथ भी उत्तराखंड में है, तो ये भी यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। जो जो चीज़ें उत्तराखंड से रिलेटेड है वो आपको इस रीजन में हंड्रेड परसेंट मिलेंगी। तो क्या पत रटना पड़ा आपको? नहीं रटना पड़ा ना, सिंपल सी बात है भाई। देखिए उत्तराखंड में आपको पता है नंदा देवी है, चलो लोकेशन भी एक बार आप देख लेते हैं। यहाँ पे देखो नंदा देवी की लोकेशन और यहीं पे ही आपको माउंट कामेत भी मिल जाएगा। तो भाई इसको रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद आपका तीसरा जो पार्ट आता है वो है सेंट्रल और नेपाल हिमालय। इसकी लोकेशन में आपको बताया ना, काली जब वेस्ट की तरफ बहती है और जो रिवर तीस्ता है उसका जो ईस्ट वाला पार्ट है वहाँ पे आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। 800 किलोमीटर तक ये लंबा फैला हुआ है माउंटेन्स। और जो लेसर हिमालय है जिसे महाभारत लेक भी कहते हैं वो इस रीजन में आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। चलो एक बार लोकेशन के ऊपर चलते हैं हम लोग, ताकि हम लोग इसको रिलेट कर सके। चलो मैं पिछला वाले लोकेशन दिखाती हूँ क्योंकि वो वाला मैप से आप लोग ज़्यादा ईजी समझ सकोगे। देखो यहाँ पे हमने बताया था कि काली रिवर, काली रिवर का जो जब ये वेस्ट में फ्लो होती है तो इसकी डायरेक्शन यहाँ पे जा रही है वेस्ट की, मतलब सॉरी इधर तो ईस्ट है और इधर होंगे हमारा वेस्ट, ठीक है। जब काली रिवर का जो हमारा ये वाला पार्ट हो गया और इधर है हमारा तीस्ता रिवर, इसके बीच का जो ये है, ये रीज़न है, ये हमारा कौन सा रीज़न हो गया, नेपाल माउंटेन वाला रीज़न हो गया। और आपने देखा था यहीं से ही लेसर हिमालय भी जा रहा था, और तो इसी का ही मतलब लेसर हिमालय का कुछ पार्ट भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। तो इजी है, आप लोग एक बार रिवाइज़ करा दूंगी मैं लास्ट में सबकी लोकेशंस, ताकि हमें कंफ्यूजन ना रहे बिल्कुल भी, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर हमने बोला था कि आप एक बार फिर से भी देख सकते हो और रिवर्स की लोकेशन, ये देखो काली रिवर इधर से ये जा रही है, और यहाँ पे तीस्ता रिवर आती है। बिल्कुल अगर हम यहाँ देखें भूटान और इधर है, इधर सिक्किम है, ठीक है, यहीं से ही तीस्ता रिवर होती है और इधर से काली रिवर आती है। तो इसका जो बीच का पार्ट है ये हमारा कौन सा हो गया, नेपाल माउंटेन हो गया। तो नेपाल वाले रीजन में नेपाल माउंटेन हो गया, ऐसे याद कर लो आप। नेपाल में तो माउंट एवरेस्ट है, तो यहाँ पे आप लोगों को world famous peak Mount Everest मिलेगी, कंचनजंगा मिलेगी, अन्नपूर्णा मिलेगी, ये सारी चीज़ें लोकेटेड हैं। यहाँ पे आपको काठमांडू, भाई नेपाल की राजधानी क्या है, काठमांडू है, तो काठमांडू वैली भी कहाँ मिलेगी आपको, नेपाल हिमालय रीजन में मिलेगी, ठीक है। तो ऐसे हम बिल्कुल भी किसी चीज़ को रटेंगे नहीं। आप यहाँ पे सबकी लोकेशन देख सकते हो, जो जो नेपाल में है ना वो सब इस रीजन में आएगा। माउंट कंचनजंगा देखिए, माउंट एवरेस्ट हो गया, काठमांडू बोखड़ा, माउंट मनासालू हो गया, अन्नपूर्णा रेंज हो गई, धौलागिरी हो गई, तो ये सभी आप लोगों को इसी रीजन में मिलेगा। तो कोई चीज़ को रटी का मत, बिल्कुल भी, मैं फिर से बोल रही हूँ, हर चीज़ पॉइंट पे आपको याद होनी चाहिए, आप लिंक करके पढ़ें। ओके, लास्ट है आपका ईस्ट, ईस्टर्न हिमालय कह लीजिए, पूर्वी हिमालय या फिर इसे असम हिमालय भी कहते हैं। आप देखो तीस्ता रिवर तक तो हमारी कौन सी लोकेशन थी, नेपाल हिमालय। फिर जब तीस्ता रिवर से हम लोग कहाँ चलेंगे, ब्रह्मपुत्र की तरफ चलेंगे, जिसको हम दिहांग कोर्ज भी कहते हैं, दिहांग घाटी भी कहते हैं, ईस्ट की तरफ, ठीक है। तो ये लोकेशन आपकी हो जाएगी असम हिमालय। तो ऐसे याद करो कि असम जहाँ से शुरू हो गया ना भाई, वहाँ से पूरा आपका ईस्ट तरफ चलोगे तो आपका सारा का सारा असम हिमालय वाला रीजन पड़ेगा, ठीक है। और ज़्यादातर इसका पार्ट ऑक्यूपाई होता है अरुणाचल प्रदेश और भूटान में, ज़्यादातर पार्ट। एक बार आप इसे देखेंगे, देखो यहाँ से आपका यहाँ तक तो आपका कौन सा हिमालय था, नेपाल। उसके बाद ये जो देखो सिक्किम से शुरू हो जाता है इधर की तरफ जो है पूरा आपका अरुणाचल प्रदेश तक, ये आपका हो गया ईस्टर्न हिमालय। इसमें आपको देख सकते हो कि ज़्यादातर पार्ट आपका जो मिलेगा ये आपको अरुणाचल प्रदेश और भूटान में इसका ज़्यादातर पार्ट मिलेगा, ठीक है। तो ये हमें याद रखना है। इसके अलावा देखो अगर हम रिवर में बात करें तो तीस्ता रिवर यहाँ पे आ रही है और ये ब्रह्मपुत्र रिवर इधर की तरफ कहाँ जा रही है, देखो ईस्ट की तरफ। तो ये वाला जो रीज़न हो गया आपका, ठीक है, ये जिसको मैंने पूरा ग्रीन ग्रीन किया है, ये पूरा रीजन आपका हो जाएगा ईस्टर्न हिमालय का। ओके, अब यहाँ से एक पॉइंट और निकल के आता है, क्या हिमालय सिर्फ अरुणाचल प्रदेश तक ही फैला है या कहीं से टर्न भी लेता है? बिल्कुल टर्न लेता है। जब हम अरुणाचल प्रदेश पर आते हैं तो उसका जो साउथर्न बॉर्डर है वहाँ से वो टर्न लेता है, it takes southern turn. जैसे आपका यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश है तो यहाँ से ये टर्न लेगा साउथ की तरफ, ठीक है। और टर्न लेने के बाद ये नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा तक पास होगा, जिसे पूर्वांचल कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, पूर्वांचल क्या होता है। ओके, एक बार इसकी लोकेशन पर चल देंगे, उससे पहले एक और चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ पर मणिपुर हिल्स पर जहाँ पड़ता है वहाँ पर लोकटक लेक है, जिस पर एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जिसका नेम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। ये पूरे वर्ल्ड में एक यही नेशनल पार्क है जो तैरता हुआ नेशनल पार्क है। कौन सी अगर लेक पर पड़ेगा तो लोकटक झील पर पड़ेगा, याद रखिएगा। अब लोकेशन देख लीजिए, देखिए जब हिमालय यहाँ तक फैला हुआ है, ये हिमालय के रेंजेस जा रही हैं लॉन्गिट्यूड वाली, उसके बाद ये अरुणाचल प्रदेश से इस तरीके से टर्न होता है, ठीक है। जो आप देख सकते हो अरुणाचल प्रदेश से टर्न हो रहा है और इधर नागा हिल्स, मिजो हिल्स, यहाँ से सबसे मिजोरम, नागालैंड, यहाँ से ये पास आउट होता है। तो क्या ये भारत तक ही सीमित है पूर्वांचल वाला जो ये पूरा जा रहा है? नहीं, पूर्वांचल देखिए ज्वाइन करता है मेघालय प्लेटू को इन द वेस्ट, वेस्ट की तरफ से, और इसका एक्सटेंशन मतलब इसका जो बढ़ाव है वो सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है, इसका बढ़ाव है म्यांमार माउंटेन, और ये जो चेन चल रही है ना ये कंटिन्यू रहती है अंडमान निकोबार आइलैंड तक, और इसके बाद इंडोनेशिया, ठीक है। एक बार मैप में देख लें, चलिए बढ़िया से एक बार मैप में देख लेते हैं। देखो यहाँ से ये माउंटेन आया था, यहाँ से इसने टर्न लिया, तो ये पूर्वांचल यहाँ से चला, पूर्वांचल चला यहाँ से, उसके बाद म्यांमार में इसका एक्सटेंशन हुआ, उसके बाद भाई ये अंडमान निकोबार, और नीचे आपको इसके बाद इंडोनेशिया ही मिलेगा। तो इसका फैलाव अगर हम बात करें तो इस इस रीजन में इसका जो है वो फैलाव है। तो ये आपको अच्छे से ध्यान होना चाहिए सारी बातें, बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. तो ये चार पार्ट थे, उसके अलावा हम लोगों ने पूर्वांचल पढ़ा, तो आप लोग अच्छे से ध्यान रखिएगा। एक बार हम लोग रिवाइज करते हैं। देखो सबसे पहले हमने पढ़ा था पंजाब हिमालय, इसे हम कश्मीर हिमालय कहते हैं, तो उसकी लोकेशन देखो इंडस रिवर थी और द सतलज रिवर थी, इसके बीच में उसकी लोकेशन आ रही थी। उसके बाद जो आपका कुमाऊं हिमालय था, तो यहाँ पे सतलज रिवर थी, यहाँ पे थी काली रिवर, इसके बीच की लोकेशन आपकी कौन सी हो गई, कुमाऊं। फिर काली से यहाँ तक तीस्ता तक की लोकेशन हमारी हो गई नेपाल, और तीस्ता से ब्रह्मपुत्र तक की जो लोकेशन हो गई वो हो गई आपकी ईस्टर्न हिमालय। तो ऐसे हमने देखो रटा नहीं, एकदम आपको भी याद आ गया होगा कि अच्छा अच्छा ऐसे ऐसे लोकेशन बड़ी है, तो हम लोगों ने इसको ईजिली कवर अप किया है। तो देखिए किसी भी चीज़ को हार्ड बनाने से बेटर है या उस टॉपिक से डरने से बेटर है बहुत ईजिली वो टॉपिक कवर अप हो सकता है। लेकिन हम लोग बहुत बार ऐसा होता है पहले ही घबरा जाते हैं कि अरे यार himalayan ranges तो बहुत हार्ड होंगी, कैसे याद करेंगे। आप देखना जब नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को क्वेश्चन वाली वीडियो मिलेगी नेक्स्ट पार्ट में, आप लोग खुद देखोगे कि आप कितना इजी तरीके से क्वेश्चन लगा पा रहे हो, क्योंकि आपने चीज़ें रटी नहीं, वो चीज़ आपने समझी। और अगर क्वेश्चन में देखिए कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी होगी ना इस टॉपिक से रिलेटेड, तो हम लोग उसे क्वेश्चन में ही कवर अप कर लेंगे। मान लीजिए अगर कोई एक आध चीज़ से छूटी भी होंगी तो उसे क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट में कवर अप कर लेंगे। आई होप सो ये दो पार्ट मिलकर आपको himalayan ranges कंप्लीट समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से मैं नेक्स्ट पार्ट में आप लोगों से क्वेश्चन आंसर वीडियो में मिलूंगी। ऐसे ही अपना लव एंड सपोर्ट देते रहें। एंड अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया then please subscribe the channel और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आप लोगों को जब भी वीडियो आए नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में।